Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो हम यहाँ कंटिन्यू कर रहे थे हमारी ANCIENT HISTORY की NCERT का चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है the later Vedic phase, transition to state and social formation. तो शुरू करने से पहले चैनल को जरूर से जरूर subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को तुरंत तुरंत प्रेस कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। आइए शुरुआत करी जाए। तो यहाँ हम बात करने जा रहे हैं expansion in the later Vedic period. ठीक है, अब क्या हुआ, कैसे बढ़ा, जब 1000 से लेके 600 बीसी तक की बात करेंगे हम यहाँ पे, कैसे कैसे एक्सपैंड हुई चीजें लेटर वैदिक पीरियड में। इसके पहले वाले लेसन देख कर आइएगा, सारे लेसन जब आप देखते हुए आएंगे तो आपको स्टोरी के जैसा लगने लग जाएगा। तो देखिए, संहिता, संहिता का मतलब होता है पुट टुगेदर, ठीक है, या फिर जॉइंट, या फिर एक यूनियन, है ना, एक साथ लाना, या फिर आप कह सकते हो कलेक्शन। ठीक है, तो ये एक रूल बेस्ड कॉम्बिनेशन है किसी टेक्स्ट का या किसी वर्सेस का, है ना। और संहिता जो है ये आप कह सकते हो ये मोस्ट एशियंट लेयर है टेक्स्ट की, है ना, टेक्स्ट की मतलब शब्दों की, है ना। वेदों में ये संहिता जो है वो एक बहुत ही काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका मंत्र वगैरह होते हैं, हाइमन्स होते हैं, प्रेयर्स होती हैं, है ना, ये सारी चीजें होती हैं। और जो ऋग्वेद संहिता है, अगर मैं इसकी बात करूं तो ओल्डेस्ट वैदिक टेक्स्ट है ऋग्वेद संहिता। ठीक है, उसके बाद एक सामवेद निकल के आता है, है ना, ये एक शॉर्टेस्ट है चारों वेदों में। ठीक है, चार वेद हैं आपको पता होंगे, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो यहाँ पे जो सामवेद है और ये सबसे छोटा है अगर देखें तो चारों वेदों में, ये क्लोजली कनेक्टेड है ऋग्वेद से भी। इस पर ये है, ये पर्पस ऑफ सिंगिंग के लिए है, है ना, गाना वाना गाने के लिए वाला है। प्रेयर जो कि ऋग्वेद की है, इसमें यहाँ पे ट्यून दे दी गई थी, है ना, है ना, और इसको यहाँ पे सामवेद मतलब ये जो ये है ट्यून में जो है सेटअप करी गई थी। और ये जो मॉडिफाइड कलेक्शन रहा था, मतलब प्रेयर्स के साथ जो ये ट्यूनिंग दे दी गई थी ना, ये जो मॉडिफाइड ये कलेक्शन था, इसे हम लोग सामवेद संहिता बोलने लगे थे। क्लियर है। उसके बाद हमारा आता है तीसरा वेद जो कि है यजुर्वेद। यजुर्वेद क्या है, ये एक वेद है प्राइमरली, इसमें जो है वो, अ, मंत्रास वगैरह है, प्रोज मंत्रास हैं वर्शिप करने के लिए, है ना, रिच, वर्शिप रिचुअल्स के लिए, मतलब जो भी आप परफॉर्म कर रहे हो रिचुअल्स, है ना, पूजा पाठ कर रहे हो, उसके लिए यहाँ पे मंत्र वगैरह है। इसमें, इसमें सिर्फ और सिर्फ हाइमन्स नहीं है, बट साथ ही साथ रिचुअल वगैरह भी दिए गए हैं, किस तरीके से आपको चीज़ें परफॉर्म करनी है, है ना। उसके बाद इसमें कैसे आपको पढ़ना है मंत्रों को, किस तरीके से क्या करना है, किस तरीके से आपको जो है रिचुअल्स परफॉर्म करने हैं, तो ये सारी बातें यजुर्वेद में आपको देखने को मिलेंगी। फिर बात आती है अथर्ववेद की। अथर्ववेद में क्या होता है, चार्म्स और स्पेल्स हैं कि कैसे तुम भैया भूत भगाओ और क्या कहते हैं डिजीजेस कैसे भगाओ, है ना। तो ये सारी के सारे मैजिकल वाली चीजें इसके अंदर, अ, अवेलेबल हैं।
मतलब हेवनली व्हील क्या है, मतलब एथर व्हील के अंदर आती हैं। उसके बाद हम बात करेंगे वैदिक संहितास के बारे में, है ना। तो वैदिक संहितास ये फॉलोड है by the composition of series of text, जिन्हें हम लोग ब्राह्मणास बोलते हैं, ठीक है। ब्राह्मणास की बात करेंगे। ब्राह्मणास क्या है, ये है एक प्रॉपर एक रिचुअलिस्टिक फॉर्मूला है, ठीक है। ये जो आप हम लोग करते हैं, जितना भी सब कुछ परफॉर्म करते हैं, रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं, उसका एक फॉर्मूला है और एक्सप्लेन करता है ये सोशल और रिलीजियस एस्पेक्ट रिचुअल का, है ना। क्या है कि भैया हम सोसाइटी को लेके या रिलीजन को लेके क्या एस्पेक्ट है हमारे जो रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं, तो ये उसका उसके बारे में एक्सप्लेन करता है। हर एक जो ये ब्राह्मणा है, हर एक ब्राह्मणा जो है जनरली एसोसिएटेड है पर्टिकुलर शख या फिर वैदिक स्कूल से, शाख जिसको बोलते हैं, शाख या फिर वैदिक स्कूल से ये हर एक ब्राह्मणा जो है वो ब्राह्मण कह लो ब्राह्मणा कह लो, ये जनरली एसोसिएटेड है, मतलब मिला हुआ है। उसके बाद हम बताएं कुछ साइट्स, कुछ अपर गैंजेटिक बेसिन की, इसे हम लोग पेंटेड ग्रेवेयर साइट्स बोलते हैं। ये याद रखिएगा, जो अपर गैंजेटिक बेसिन की साइट्स हैं इन्हें ही हम लोग पेंटेड ग्रेवेयर साइट्स बोलते हैं। क्यों बोलते हैं इन्हें पेंटेड ग्रेवेयर साइट्स? बिकॉज इन्हें वहां पे वो लोग रहते हैं जो इनको यूज करते हैं, हु यूज अर्दन बॉल्स, है ना, डिशेस, है ना। मतलब मैं ये बात समझिएगा, जो साइट्स हैं आपकी अपर गैंजेटिक बेसिन की, ठीक है, अपर गैंजेटिक बेसिन की जो साइट है इन्हें हम लोग पेंटेड ग्रेवेयर साइट बोलते हैं। इसका रीजन ये है क्योंकि यहाँ पे जो लोग रहते हैं ये कुछ मिट्टी के बने हुए कुछ बोल हो गए, ठीक है, और क्या कहते हैं कुछ डिशेज हो गई, है ना, ये सब यूज करते हैं। और ये बना, मतलब जो ये बनी होती है ये पेंटेड ग्रे पोट्री से बनी होती है, है ना, तो इसलिए हम लोग इस साइट्स को पेंटेड ग्रेवेयर साइट्स बोलते हैं, ठीक है। ये आयरन के वेपन्स यूज करते हैं। जो भारताज हैं या पुरुष, है ना, ये दो मेजर ट्राइब्स थी। मैंने आपको पिछले वाले चैप्टर में बात बताई थी कि भारताज जब जीत गए थे तो पुरुष जो एक सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ट्राइब थी टेन किंग्स में से, है ना, जो जो आपकी बैटल हुई थी उसमें से जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ट्राइब थी पुरु, तो भारत और पुरु दोनों मिल गए थे और एक ट्राइब इन्होंने बना दी थी कुरु। अब कुरु ने क्या करा, कुरु ने ऑक्यूपाई कर लिया दिल्ली को, है ना, और कुछ अपर पोर्शन जो कि दोआब का था गंगा यमुना वाले, उसको भी यहाँ पे इन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया और एरिया को बोलने लग गए कुरुक्षेत्र, है ना, जिसमें यहाँ पे लड़ाई हुई थी, है ना, याद है आपको, जो हमारा इतना है महाभारत स्टोरी इसी टाइम की है। और कुरुक्षेत्र या लैंड ऑफ कुरु, है ना, अभी हम बताएंगे कैसे क्या स्टोरी चल रही है। तो कुरुक्षेत्र तो हमने यहाँ समझा, यहाँ से इस तरीके से निकल के आया। उसके बाद पंचालास ने ऑक्यूपाई करा था मिडिल पोर्शन जो कि दोआब का था, ठीक है, बीच का पोर्शन इस दोआब का पंचाला ने ऑक्यूपाई कर लिया। कुरु ने कुरु ने अपनी कैपिटल कहाँ रखी थी, काफी फेमस है, अगर आपने पढ़ी होगी महाभारत, तो कुरु की कैपिटल जो थी वो हस्तिनापुर थी, है ना। ये आपका मेरठ जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पे सिचुएटेड है। कुरु काफी इंपॉर्टेंट है बैटल ऑफ भारत के लिए, है ना, जो कि मेन थीम था महाभारत का। तो देख रहे हैं यहाँ पे भारत है और ये महा है, वहीं से निकला है महाभारत, है ना। जो कौरवा और पांडव थे ये सारे के सारे कुरु क्लैन से बिलोंग करते थे, है ना। कौरवों और पांडव के बीच में हुई थी महाभारत, अगर आपको याद हो तो, है ना, तो ये कुरु क्लैन से बिलोंग करते हैं।
लोगों को शायद ही पता था कि किस तरीके से हम बर्न ब्रिक्स का यूज कर सकते हैं, है ना। तो लेटर वैदिक टाइम में लोगों को शायद ही पता था, हार्डली इन्हें पता था कि यूज बर्न ब्रिक्स का। और हस्तिनापुर, अब यहाँ पे समझिएगा हुआ क्या कि यहाँ पे देख सकते हैं आप कि हस्तिनापुर जो है वो कैपिटल हुआ करती थी कुरु की। अब हुआ क्या कि हस्तिनापुर में बाढ़ वाड़ आ गई और जो कुरु क्लैन के, के लोग वहां रहते थे ये जो है उन्होंने यहाँ से शिफ्ट कर लिया और ये पहुंच गए कौसंबी पे, जो कि इलाहाबाद के पास पड़ती है। अब उसके बाद देखिए पंचाला किंगडम के बारे में बताएं तो पंचाला किंगडम क्या था, ये एक एशियंट पुराना किंगडम हुआ करता था नॉर्थ इंडिया का, जो कि आपका गंगा यमुना दोआब के ऊपर जो अपर गंजेटिक प्लेन है उसके पास कहीं जो है वो लोकेटेड था। तो जब आपका लेट वैदिक टाइम्स आया तो ये काफी इंपॉर्टेंट स्टेट बन गया एशियन इंडिया की, है ना, जो कि काफी क्लोजली मिलजुल के चल रहा था कुरु किंगडम के साथ में। तो ये फेमस था अपने फिलोसफर किंग्स और ब्राह्मण्स थियोलॉजियंस के लिए, है ना, ये पंचाला किंगडम इसलिए फेमस भी था। अब देखिए ईस्टर्न उत्तर प्रदेश की बात बताऊं और बिहार की बात बताऊं तो लोग जो थे वहां पे, अ, यूज करते थे कॉपर इंप्लीमेंट्स को और ब्लैक और रेड अर्दन पॉट्स को, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बताऊं ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में कौन से चीजें यूज होती थी तो copper implements and black and red earthen pots. Kosala बताऊं तो कोसाला जो है वो एसोसिएटेड है राम की स्टोरी से, है ना? रामा की स्टोरी से जो है वो कोसाला एसोसिएटेड है, राम भगवान जिन्हें हम कहते हैं। और ये जो है he is not mentioned in the Vedic, uh, literature. अच्छा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की चलिए बात करते हैं तो लोग जो है वो यूज करते थे पॉट्स ऑफ ओकरे, है ना, पॉट्स ऑफ ओकरे, ओकरे मतलब गेरू, है ना, गेरू होता है, और या फिर रेड कलर और कॉपर इम्प्लीमेंट्स जो है इनमें से किसी का भी यूज कर सकते थे ये, है ना, गे-, गेरू का भी कर सकते थे, रेड कलर का कॉपर इम्प्लीमेंट्स का, जिसका भी चाहते थे उसका यूज करते थे। और वैदिक के जो लोग थे, वैदिक पीपल जो थे वो यहाँ पे आयरन वेपन्स का, है ना, ये यहाँ पे लोहे के वेपन्स का यूज करते थे। और horse drawn chariots in the second phase of the expansion, जो एक्सपेंशन का जो सेकंड फेज था उसमें वैदिक पीपल जो थे वो आयरन वेपन्स और हॉर्स ड्रॉन चैरियट्स का यूज करने लगे थे। फिर हम बात करेंगे पेंटेड ग्रेवेयर के बारे में। तो देखिए यहाँ पे पी जी डब्ल्यू आयरन मतलब painted greyware, iron phase culture और लेटर वैदिक इकोनॉमी कैसी थी उसके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए आयरन इंप्लीमेंट्स को हम यहाँ पे श्याम बोला जाता था और कृष्ण व्यास बोला जाता था। तो आयरन इंप्लीमेंट्स थे वर कॉल्ड एज श्याम और Krishna Vyas in the later Vedic text. उसके बाद वुडन प्लाउशेयर को यूज करा जाता था एग्रीकल्चर में, ठीक है, वुडन प्लाउशेयर को यूज करा जाता था एग्रीकल्चर के लिए। एग्रीकल्चर काफी प्रिमिटिव था, बट यहाँ पे कोई डाउट नहीं है अबाउट that wide prevalence. क्यों? यहाँ क्योंकि because enough bullocks was not available due to cattle slaughter. क्योंकि इस समय क्या हो रहा है कि भाई सेक्रीफाइस दिए जा रहे हैं, सेक्रीफाइस में जो है गैया या कुछ काटे दे रहे हैं ना, तो कैटल जब स्लॉट काटोगे तो भाई कैसे ही एग्रीकल्चर जो है बढ़िया हो पाएगा। उसके बाद देखिए सतापता ब्राह्मण, दो ब्राह्मण्स के बारे में आपको हम बताना चाहेंगे, एक सतापता ब्राह्मण और एक आगे आएंगे अभी चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं, <laughs> बहुत आगे नहीं भागते हैं। तो सतापता ब्राह्मण है ना, इसमें क्या है, Brahmana speaks at length about the ploughing rituals. Balram, Balram जानते हैं ना, ऐसा कहते हैं बलराम जो है भाई थे जो कृष्णा के, बलराम है ना, the brother of Krishna is called the Haldhar, Haldhar या फिर वील्डर ऑफ प्लाउ, है ना, हलधार है ना, हल चलाने वाले, हलधारा चलाने वाले कह लो क्या, मतलब जो हैंडल करता हो प्लाव को, ठीक है। तो बलराम यहाँ पे ये हो गए। और जो वैदिक पीपल थे, जो वैदिक लोग थे, वो बार्ले को प्रोड्यूस करते रहे, बट इस पीरियड में क्या था, राइस और वीट काफी चीफ क्रॉप्स जो थे वो राइट और राइस और वीज मतलब चावल और आटा जो है, मतलब गेहूं जो है वो यहाँ पे चीफ क्रॉप्स बन गए थे। राइस को व्रीहि बोलते थे, समझिएगा इस बात को, व्रीहि राइस को बोला जाता था, है ना, वेदर सॉरी वैदिक टेक्स्ट में, है ना, जिसको यूज करा था रिचुअल्स में, but wheat was only rarely use in the rituals, ठीक है, वीट को रेयरली यूज करते थे किसी भी रिचुअल के टाइम पे, लेकिन राइस को यूज करते थे। आज भी आप देखते हैं ना, तो अक्षत बोला जाता है ना, चावल का उपयोग होता है हिंदू कस्टम्स में बहुत सारी चीज़ों में, तो यहाँ पर राइस का यूज करा जाता था और राइस को व्रीहि बोलते थे, याद रखिएगा व्रीहि क्या है, राइस है। लेंटल्स will also produce, मतलब दालों का भी प्रोड्यूस प्रोडक्शन होता था। और कॉपर जो था वो one of the first metal था जो वैदिक पीपल ने यूज करा है। क्या? Copper. Copper was one of the first metal use by Vedic people. Art और क्राफ्ट के लिए इन्होंने कॉपर का यूज करा था, है ना, जो कि आर्ट एंड क्राफ्ट देखने को भी मिली है पेंटेड ग्रेवेयर साइट्स पे। वीविंग जो है ये औरतें करती थी, कढ़ाई बुनाई सब औरतों का काम हुआ करता था। लेदर वर्क हो गई, पोट्री हो गई, कारपेंटर वर्क हो गया, ये काफी ज्यादा प्रोग्रेस कर चुके थे। लेटर वैदिक जो लोग थे, है ना, इनको चार तरीके की पोट्री आती थी, ब्लैक और red ware, black slipped ware, painted grey ware और आखिरी में रेड वेयर। रेड वेयर काफी पॉपुलर हुआ करती थी। जो मोस्ट डिस्टिंक्टिव पोट्री है इस पीरियड की, उसे पेंटेड ग्रे वेयर बोलते थे, है ना। इसमें आपका बोल्स वगैरह, डिशेस वगैरह भी थी, जिनको हम लोग रिचुअल्स या फिर रिचुअल्स में भी यूज करते थे उस वक्त के लोग, या फिर खाने के लिए भी यूज करते थे, या दोनों चीजों के लिए यूज करते थे। ग्लास के बोल्ट्स, ठीक है, ग्लास बोल्ट्स, चूड़ियां मतलब बैंगल्स, है ना, इनको भी यूज करा गया है एक प्रेस्टिज ऑब्जेक्ट के तौर पे। कुछ लोगों ने इनको यूज करा है कि भैया देखो मेरे पास तो चूड़ियां हैं, लो लो चूड़ियां हैं, है ना, तो मतलब ऐसा नहीं है, काफी प्रेस्टिज ऑब्जेक्ट के तौर पे कुछ लोगों ने यूज करा गया है, है ना। ज्वेल जो है इनका भी मेंशन देखने को मिला है लेटर वैदिक टेक्स्ट में, है ना, मतलब जेवरात वगैरह का। और साइट जो कि वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की हैं, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हस्तिनापुर और अत्र अतरन, जिखेड़ा और नो की नो की एक्सकेवेट करी गई है, खुदाई वुदाई हुई है। जो टर्म नगर है, नगर तो जानते हैं ना, तो नगर का जो टर्म है ये लेटर वैदिक जो पीरियड था, है ना, इसको you later Vedic period में यूज करा गया है। But we only trace the faint है ना, मतलब नगर तो यूज करा है, नगर आज हम बोलते हैं, शहर को बोलते हैं नगर, ठीक है, लेकिन हमने देखा है यहाँ पे धीमे धीमे ही स्टार्टिंग हुई थी, कोई बहुत बड़ा एकदम से टाउन प्लानिंग नहीं होने लगी थी, है ना। एंड जो था लेटर वैदिक पीरियड के आ, का जो एंड था उसी टाइम पे हमने देखा है कि धीमे धीमे टाउन आना शुरू हुए थे, लेकिन हम यहाँ पे नगर का मेंशन पाते हैं लेटर वैदिक में, है ना। अब देखिए हस्तिनापुर जो कि कौशाम्बी में है, इलाहाबाद के पास, जैसे मैंने आपको बताया, ये भी एक प्रिमिटिव टाउन था जो कि बिलोंग करता है to the end of the Vedic period से, है ना। और इसको हम लोग प्रोटो अर्बन साइट्स बोलते हैं, प्रोटो अर्बन साइट्स, है ना। उसके बाद जो वैदिक टेक्स्ट हैं ये रिफर करते हैं सी और refer to this sea and sea voyages को भी। एग्रीकल्चर एक प्रिमिटिव सोर्स था जीने के लिए, लाइवलीहुड के लिए लेटर वैदिक एज के टाइम पे। पीजेंट जो थे वो एक जो है इस पे करते थे marginal part of the produce for the support of princes and the priest, है ना। मतलब यहाँ पे थोड़ा सा पार्ट ये प्रिंसेस और प्रीस्ट को भी देते थे यहाँ पे अब पीजेंट्स वगैरह जो थे। अब हम बात करें अगर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन कैसा था तो उसके बारे में बात करें तो लेटर वैदिक टाइम जो था वहाँ पे क्या था कि पॉपुलर असेंबलीज की जो मतलब सभा और समिति नहीं हुआ करती थी, तो उसकी इंपॉर्टेंस जो है वो इन्होंने खो दी थी। रॉयल पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। विधाता कंप्लीटली डिसअपियर हो गए थे, खत्म हो गया था विधाता। सभा समिति कंटिन्यू तो रही थी, है ना, बट इनका कैरेक्टर बदल गया था। अब जो औरतें थी अब इनको यहाँ पे बैठने नहीं दिया जाता सभा में, है ना। याद है ना आपको कि पहले तो औरतें बैठती थी, अब यहाँ पे औरतों को बैठना सभा में जो है परमिशन मन, जो है मना कर दी गई थी। और अब ये जो डोमिनेटेड कौन था, अब यहाँ सभा में कौन बैठते थे, नोबल्स वगैरह और ब्राह्मण्स वगैरह, है ना। ट्राइब जो है वो टेरिटोरियल बन गई थी, मतलब ये हमारी टेरिटरी है तो यहाँ पे हम ट्राइब रह रहे हैं, ये ट्राइब की टेरिटरी है, यहाँ रह रहे हैं तो ये दूसरे ट्राइब की टेरिटरी है, है ना। तो ये टेरिटरी टेरिटोरियल बन गई थी ट्राइब। और जो टर्म राष्ट्र था, राष्ट्र इंडिकेट करता था टेरिटरी को, जो कि आपको इस पीरियड में पहली बार देखने को मिला है ये टर्म राष्ट्र, ठीक है। किंग जो था वो वजपेया को परफॉर्म करता था। वजपेया का मतलब होता है एक चैरियट की रेस, है ना, मतलब जो है जहाँ पे जो है वो इनका पूरा रथ की रेस होती थी, जिसमें जो एक राजा का रथ होता था उसको जो है वो जीतना होता था, है ना, to made to win the race against the kingdom. And अश्वमेध भी, अश्वमेध जानते हैं घोड़ा जब छोड़ा जाता है, ठीक है, तो ये सब है। <clears throat> तो राजा जहाँ जहाँ जाता है घोड़ा वहाँ वहाँ की चीज़ें जो है वो जीत लेता है राजा, है ना। तो जैसे राम ने भी परफॉर्म किया था। खैर टैक्सेस, टैक्सेस जो थे, टैक्सेस अब जो है वो कॉमन बन गए थे, काफ़ी जो है आम बात हो गई थी, है ना। और ये जो है डिपॉजिट होते थे विद एन ऑफिसर, जिसे इस ऑफिसर को, टैक्स कलेक्शन वाले ऑफिसर को बोलते थे संगृहीति, है ना, क्या बोलते हैं, संगृहित्री, ठीक है। तो ये प्लीज़ याद रखिएगा अच्छे से कि ये, ये कौन था क्या नहीं था, है ना। तो प्लीज़ ये याद रखिएगा। Taxes were now became common and were probably deposit with an officer called संगृहित्री।
किंग जो है इसको असिस्ट कराया जाता था प्रीस्ट के द्वारा, ठीक है। किंग जो है यहाँ पे राय मशवरा करता था जो है प्रीस्ट से, कमांडर से और चीफ क्वीन और कुछ दूसरे फंक्शनरीज के द्वारा भी। विलेज असेंबलीज जो है इनको कंट्रोल कराया कराया जाता था चीफ्स के द्वारा, है ना, जो कि डोमिनेंट ट्राइब के होते थे। मान लो ये कई सारी ट्राइब्स हैं जो मजबूत ट्राइब है सबसे ज़्यादा, ठीक है, जो बाकी सारी वो, वो जो है वो कंट्रोल करती थी, वो दबाती थी यहाँ पे विलेज की असेंबली को, है ना, गाँव की जो असेंबली होती थी उनको जो है वो चीफ होते थे डोमिनेंट ट्राइब के, वो उनको कंट्रोल करते थे। यहाँ पे कोई भी स्टैंडिंग आर्मी नहीं है, इवन लेटर वैदिक टाइम तक भी जो है कोई स्टैंड स्टैंडिंग आर्मी का यहाँ पे देखने को नहीं मिली। और ट्राइबल यूनिट्स है ना, mustered in the time of war and with the success of the king had to eat along with his people from the same plate. समझ रहे हैं, मतलब अगर यहाँ पे क्या चीज़ क्या थी कि अगर मान लीजिए राजा जीत जाता है, ठीक है, तो राजा क्या करेगा कि यहाँ पे बैठ के अपने लोगों के साथ ही खाएगा, है ना, जीता है तो प्रॉपर वो जमीन में बैठ के सेम प्लेट में, जैसा भी चाहे जमीन में जो भी होता हो, है ना, तो वो सेम प्लेट में राजा भी खाता था। अब मैं सोशल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में चीज़ें बताऊं तो जो लेटर वैदिक सोसाइटी थी, है ना, इसको चार वर्णों में डिवाइड करा गया, जिसे ब्राह्मण्स, ठीक है, उसके बाद दूसरा आया राजन्यास जिसे क्षत्रिया भी बोलते हैं, तीसरे थे वैश्या और चौथे थे शूद्रा, है ना, जिसे बहुत टाइम तक ये चला। ब्राह्मण जो है काफी इंपॉर्टेंट क्लास रहे, है ना, क्योंकि क्या करते थे, सैक्रिफाइसेस करते थे, रिचुअल्स परफॉर्म करते थे अपने क्लाइंट्स के लिए, जो भी इनसे चाहे वो करवा ले, है ना, और अपने लिए भी करते थे। उसके बाद आते थे क्षत्रिया। क्षत्रिया वॉरियर थे, जानते हैं क्षत्रिया लोग तो जानते हैं, लड़ाई दंगा करते हैं, वॉरियर्स थे। उसके बाद आते थे वैश्या। वैश्या क्या थे, ये कॉमन लोग थे, वैश्य जिसे बोलते हैं, कॉमन पीपल हुआ करते थे। इनको काम क्या था कि भैया ये एग्रीकल्चर कर रहे हैं, कैटल ब्रीडिंग कर रहे हैं, है ना, और वैदिक पीरियड के एंड तक ये ट्रेड वगैरह भी करने लगे थे, मर्चेंट क्लास भी ये हो गया था। अब देखिए सारे तीनों वर्ण जो हैं इसमें एक फीचर कॉमन था। कॉमन फीचर ये था कि जनेऊ जानते हैं, जो जो है सैक्रेड थ्रेड होता है, आपने देखा होगा लोग जो है जनेऊ पहनते हैं, है ना, एक थ्रेड पहनते हैं, है ना, तो ये इन तीनों को था, ये तीनों वर्ण जो है इनको अलाउ था कि तुम जनेऊ पहन सकते हो। जो फोर्थ वर्ण था ये इसको, मतलब जो शूद्रा था, चौथा वर्ण जो इन सबको सर्व करता था, ठीक है, वो शूद्रा को मना था, वो जनेऊ नहीं पहन सकता, ठीक है। अब देखिए ऐत्रेय ब्राह्मण के हिसाब से, ठीक है, मैंने पहले कौन सा ब्राह्मण पढ़ाया था प्लीज मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में अगर आपको याद हो तो। तो अकॉर्डिंग टू द ऐत्रेय ब्राह्मण, है ना, in relation to the prince the Brahmin is described as the seeker of livelihood and the acceptor of gifts but removal at will. बस ये है कि भाई ब्राह्मण को यहाँ डिस्क्राइब करा गया है द सीकर ऑफ लाइवलीहुड, या गिफ्ट का एक्सेप्टर कर सकते हैं, है ना, मतलब इनको गिफ्ट्स वगैरह मिलने चाहिए इसके लिए। अब देखिए जो वैश्या है, है ना, the Vaishya is called tribute paying, Vaishya को बोलते थे ट्रिब्यूट पेइंग, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो भी है जैसे पीजेंट्स को हमने बताया ना, पीजेंट्स क्या कर रहे हैं कि भाई बेचारे थोड़ा बहुत उठा के जो है थोड़ा पार्ट अपने एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स का या एग्रीकल्चर के प्रोडक्शन का दे रहे हैं किसको, प्रीस्ट वगैरह को या फिर प्रिंसेस वगैरह को, है ना। तो इसलिए ट्रिब्यूट पेइंग इनका बोला गया। और शूद्र जो है इनको सर्वेंट बोला गया, है ना, जो जो है काम करेंगे, इन तीनों वर्णों के लिए काम करेंगे, नौकर की तरह रहेंगे और जब चाहो तब इनको ये तीनों वर्ण में से जिनका काम कर रहे हो मार भी सकते हैं, है ना। तो बहुत ही गलत। खैर सेक्शन जो आर्टिशंस के थे, जैसे कि आपका रथकारा या फिर चैरियट मेकर, है ना, इनका काफ़ी बड़ा स्टेटस था, काफ़ी हाई स्टेटस था इनका। और शूद्र जो थे वो पार्टिसिपेट भी करते थे कई सारे रिचुअल्स में, जैसे कि, कि राज जो है मुकुट वुकुट की सेरेमनी हो रही है, राजाभिषेक हो रहा है, कोरोनेशन हो रहा है किंग का, वहाँ पे शूद्र जो है वो पार्टिसिपेट करते थे। वुमेन जो थी, women thought to be subordinate to man. अब यहाँ पे क्या हो गया था कि अब माना जाने लगा था कि औरतें जो हैं वो आदमियों से जो है वो नीचे हैं, यहाँ पे सबऑर्डिनेट है। और एज अ ऋग्वैदिक टर्म्स, है ना, ऋग्वैदिक टर्म्स के हिसाब से जो गोत्र है, गोत्र समझिएगा, गोत्र यहाँ काफी इंपॉर्टेंट है। आपने सुना होगा हिंदू धर्म में क्या होता है कि गोत्र मैच कर रहा है तो शादी नहीं कराएंगे, आज तक ये बात कहते हैं। तो ये गोत्र कहाँ से निकल के आया, आइए आपको स्टोरी सुनाते हैं। तो गोत्र का मतलब था काउ पेन उस टाइम पे, है ना, हर्ड ऑफ काउस। तो होता क्या था कि सारे जो मेंबर्स होते थे ना, इनका एक पर्टिकुलर, एक ट्राइब के मेंबर्स का एक पर्टिकुलर गोत्र होता था, है ना, और वहीं पे लोग अपने सारी की सारी गैया वैया बांधते थे, है ना, उस समय, ठीक है। और ये ऐसा माना जाता था कि भाई देखो कि अगर एक गोत्र से हम बिलोंग करते हैं, है ना, तो क्या कहते हैं, अ, अ, अगर हम मान लो यहाँ पे बिलोंग करते हैं तो इसका मतलब है हमारा एक एंसेस्टर जो है वो कॉमन है, ठीक है, हमारे जो, अ, जो है बा, बाबा परदादा जो भी हैं वो कॉमन है, ठीक है। तो इस वजह से होता क्या है कि कोई शादी वगैरह भी नहीं होती थी लोगों के बीच में जो सेम गोत्र के होते थे। तो आज तक की बात चल रही है, है ना, क्योंकि ये माना जाता था कि हमारे सेम एंसेस्टर्स हैं, है ना। अब उसके देखिए आश्रम या फिर फोर स्टेजेस ऑफ लाइफ, ठीक है, ये अच्छे से स्टैब्लिश अभी तक नहीं हुआ था वैदिक टाइम्स में, ठीक है। जो वैदिक टाइम के बाद की बात है, मतलब जो पोस्ट वैदिक टाइम्स था, हमें यहाँ पे चार आश्रम के बारे में बाद में सुनने को आता है, जैसे कि ब्रह्मचारी जहाँ बच्चा जाता था वहाँ गुरुकुल वगैरह में पढ़ता था, फिर गृहस्थ जब उसकी शादी वादी होती थी हाउस होल्ड वाला, फिर वनप्रस्थ मतलब पार्शियल रिटायरमेंट की गाँव चला गया है, उसके बाद मतलब चला गया है जंगलों में, लेकिन अगर कोई काम है कोई ज़रूरत है तो वापस अभी आ जा रहा है, है ना। और आखिरी में संन्यास होता था जो कंप्लीट रिटायरमेंट की, मतलब एक बार चले गए दुनियादारी छोड़ के, अब उसके बाद हम जो है वो भगवान की उसमें ही लीन हो जाएंगे भक्ति में। उसके बाद गॉड रिचुअल्स और फिलोसफी की बात करें तो देखिए ऋग्वेद के जो गॉड थे इंद्र और अग्नि, अब इनकी जो है इंपॉर्टेंस इतनी नहीं थी। और Prajapati the creator of camp जो है उन्होंने यहाँ पे पोजीशन अपनी जो है वो सुप्रीम पोजीशन ऋग आपका लेटर वैदिक टाइम पे ऑक्यूपाई कर ली थी। अब इनकी ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गई थी इस वक्त। रुद्र द गॉड ऑफ एनिमल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए थे। रुद्र मतलब जो है शिव जी भी का भी एक नाम है ये। और विष्णु जो है वो प्रिजर्वर और प्रोटेक्टर पीपल के, है ना, तो मतलब विष्णु जो है यहाँ पे प्रिजर्वर और प्रोटेक्टर पीपल के इनको भी माना जाने लगा था, है ना। अब ये क्या है, इनकी सेटल्ड लाइफ हो गई थी, है ना। अब सेमी नोमैडिक लाइफ नहीं थी, मतलब इधर से उधर ज़्यादा नहीं जा रहे थे, अब इनकी थोड़ी सेटल्ड लाइफ थी, जहाँ रह रहे थे वहीं रहना शुरू कर दिया इन्होंने। यहाँ पे कुछ आइडोलेट्री के भी फॉर्म है, मतलब मूर्ति पूजा, यहाँ पे मूर्ति पूजा भी शुरू हो गई थी लेटर वैदिक टाइम्स में, है ना, क्योंकि ये, ये मतलब एक सिंबल जो है ऑब्जेक्ट्स का सिंबल भगवान का जो है यहाँ पे एक मूर्ति का जो है पूजा होना शुरू हो गई थी। जो सारे ही वर्ण हैं इनकी खुद की जो है डीटी थे, इनके खुद के जो है ईश्वर थे, भगवान थे। और जो इसी तरह से मैं बताऊं तो पुषान, पुषान जो आ, माना जाता है कि जो कैटल को प्रोटेक्ट करने के जो देवता हैं, है ना, इनको ये गॉड ऑफ शूद्रास मानते थे कि भाई शूद्र जो है वो पुषान जो है गॉड को मानते हैं, पशु पुषान ऐसे लगता है ना सुनने में, तो इसलिए। अब देखो जो लोग थे, लोग ईश्वर की पूजा करते थे, है ना, for the same material reason, है ना, इनको सामान ही चाहिए, है ना, ये भगवान सुनो पानी ना मेरे ऊपर आ जाए, हे भगवान मुझे ये मिल जाए वो मिल जाए, तो मटेरियल रीजन के लिए जो करते थे। बट सैक्रिफाइसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए थे। सैक्रिफाइसेस का मतलब क्या होता है कि भैया लोग का वो जो है वो बलि दिए दे रहे हैं ना, काट दे रहे हैं, वहाँ जानवरों को काट काट के दे रहे हैं, है ना। तो पब्लिक सैक्रिफाइसेस कौन करता था, जब मतलब जनता के लिए, पूरे अपने प्रजा के लिए सैक्रिफाइसेस करता था किंग, राजा। और प्राइवेट सैक्रिफाइसेस जो है वो इंडिविजुअल भी करा सकता है कि भैया मेरी ज़िंदगी अच्छी हो, मेरा परिवार बढ़िया हो, है ना, सेटल्ड लाइफ जिए हम, तो ये सब इंडिविजुअल भी कराते थे। अब देखिए सैक्रिफाइसेस में क्या था कि और ये एनिमल्स को मार देते थे, और जो गेस्ट था उसे हम लोग घोंगना बोलते थे, है ना, जो ये सब कैटल वैटल है उस पर उसको वही खाता था, वही जो मारा हुआ एनिमल को। अब ब्राह्मण जो थे वर ओनली वन। अब देखिए सोलह तरह के प्रीस्ट होते हैं ना, ब्राह्मण में भी सोलह वो जो है क्वालिटीज हैं, ऐसा नहीं है एक ही होते हैं। तो उसमें से जो ब्राह्मण्स हैं ये इनको इनको ही दक्षिणा मिलती थी। दक्षिणा मतलब कुछ ऐसे पैसा वैसा टाइप का, पैसा तो नहीं, पैसा तो उस समय था नहीं, मतलब कुछ भी एज एन गिफ्ट रिटर्न में, है ना, जब ये सैक्रिफाइसेस करते थे तो इनको कुछ दक्षिणा के तौर पर जो है गिफ्ट वगैरह प्रोवाइड कराया जाता था। अच्छा, the sacrificer were also known as yajamana. जो सैक्रिफाइसर था उसे यहाँ पे जो है वो यजमना बोलते थे, या फिर परफॉर्मर ऑफ यज्ञ, ठीक है, इसे बोलते हैं। ब्राह्मण्स या फिर प्रीस्ट जो है वो कभी-कभी पोर्शन ये भी कहते थे भैया जो टेरिटरी है वो उसका एक पोर्शन हमको दे दो दक्षिणा के तौर पे, है ना, मतलब लैंड वैंड मांगने लग गए, है ना। बट जो लैंड का ग्रांट है, है ना, मतलब लैंड देने वाला सिस्टम जो है वो अच्छे से स्टैब्लिश नहीं हुआ था लेटर वैदिक पीरियड में, ये उसके बाद ही हुआ है जो भी हुआ है। अब देखो एक सतापता ब्राह्मण है, सतापता ब्राह्मण स्टेट करते हैं दैट जो अश्वमेध है, है ना, उसमें नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट मतलब चारों डायरेक्शन, ठीक है, north south east west all should be given to the priest, है ना। इसके हिसाब से क्या है कि सब कुछ जो है वो प्रीस्ट को दे दो, है ना, जो भी पूजा करा रहा है पुजारी उसको दे दो।
तो ब्राह्मण यहाँ समझ रहे हैं, ये यहाँ पे सुप्रीम गॉड के तौर पे, सॉरी I am sorry, ब्राह्मण नहीं, ब्रह्मा, ब्रह्मा कहते हैं ना जिन्होंने पूरी दुनिया बनाई है, तो ब्रह्मा इस समय जो है वो सुप्रीम गॉड के तौर पे इमर्ज होकर आए और एम्फेसिस डाली गई in the, in matter relation of Brahma with the आत्मा। तो ये कहते नहीं है, अ, ब्रह्मात्मा है ना, हम लोग कहते हैं ना ब्रह्म और आत्मा का कोई रिलेशन है मनुष्य में और पूरे, अ, जो है ब्रह्म में, है ना। तो क्या होता है कि भैया आत्मा परमात्मा से मिल जाती है, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट। अब देखिए जो लड़ाई झगड़ा था वे, लेटर वैदिक में, है ना, इसको लड़ा गया था not only for position of the cattle but also for the territory. अब लेटर वैदिक टाइम पे ऐसा नहीं है, पहले क्या था कि टेरिटरी के लिए कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता था, अब यहाँ पे टेरिटरी के भी लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया है, है ना। अब पशु पक्षी के लिए तो, पशु के लिए तो हो ही रहा है, साथ ही साथ टेरिटरी के भी लिए हो रहा है। और जो फेमस महाभारत बैटल है वो इसी पीरियड में लड़ी गई है, जैसे कि मैं आपको पहले बताया। अब चीफ्स वगैरह जो है grew at expenses of tribal peasantry, है ना, वही जो है अब देख लो किसानों की, अ, जो है, अ, एक्सपेंसेस, किसानों के दिए हुए पैसे से अब चीफ्स जो है और बढ़ने लगे और प्रीस्ट को पैसे देने लगे जो इन सारे, म, जो है पैट्रन्स को सपोर्ट करते थे कॉमन पीपल के अगेंस्ट, जिसे हम लोग कहते थे वैश्यास, है ना, जो मतलब कॉमन पीपल को वही मर्चेंट वगैरह क्लास को वैश्यास बोलते थे। स्टेट अभी भी सेटअप नहीं हुई थी। तो यहाँ पे हमारा एक लंबा चौड़ा चैप्टर ये भी कंप्लीट होता है। तो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना कहीं मत जाइएगा। इस वीडियो को आप देख सकते हैं फेसबुक पे भी sirf IAS के नाम से पेज है, लाइक करें देखें। बाकी ट्विटर इंस्टाग्राम टेलीग्राम सबके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, मुझे कहीं पे भी फॉलो करना हो, कोई भी डाउट हो तो I am there. बाकी मेंबरशिप पर्क्स भी हैं कुछ, अगर आप चाहते हैं ज्वाइन करना वहीं देख लीजिए क्या क्या मिलेगा आपको, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much for discussion, have a wonderful day है, टेक केयर।